राजधानी भोपाल के साथ ही मध्यप्रदेश के अधिकांश जिलों से दक्षिन पश्चिन मानसून ने विदाई ले ली है। इस बदलाव के साथ ही भोपाल में दिन का अधिक्तम तापमान 34 डिग्री सिल्सियस तक पहुँच गया। चिलचिलाती धूप और बादल छाय रहने की वजह से लोगों का उमस का एहसास हो रहा है। जबकि शाम होते होते नियूनतम तापमान कम होने पर मौसम में ठंडक देखी जा रही है। ये बदलाव न केवल भोपाल बलकी पूरे प्रदेश में महसूस किया जा रहा है। मौसम वैज्यानिक अभिजीत चक्रवर्ती के अनुसार भोपाल समेट प्रदेश के पश्चिमी हिस्से के जिलों में अगले कुछ दिनों तक मौसम इसी प्रकार बना रहने की संभावना है। दिन के समय तापमान 33 से 34 डिगरी के बीच रहेगा, जबकि रात के समय तापमान में लगातार गिरावट देखने को मिल सकती है। प्रदेश के अन्य जिलों में भी तापमान में बढ़ोतरी का दौर जारी है, जिससे लोगों को गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। शुक्रवार को भोपाल का अधिकतम तापमान 34 डिगरी सेलसियस दर्स किया गया, जबकि नियूनतम तापमान 21.6 डिगरी पर पहुँच गया। इस गिरावट के चलते रात में ठंडी हवाएं चलने लगी। प्रदेश के पचमढी जैसे क्षेत्रों में तो तापमान और भी कम होकर 17.6 डिगरी सेलसियस तक पहुँच गया। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में तापमान में और गिरावट की संभावना है, जिससे ठंड़क का एहसास और बढ़ सकता है। मौसम विभाग के वैग्यानिकों का कहना है कि 20 अक्टूबर से रात के तापमान में गिरावट आना शुरू हो जाएगी। ये गिरावट इतनी होगी कि रात का पारा 20 डिगरी के नीचे जा सकता है, जबकि दिन के समय तापमान 33 से 34 डिगरी के बीच बना रहेगा। इस बदलाव के साथ ही दीपावली तक भोपाल और प्रदेश के अन्य हिस्सों में सर्दियों के मौसम की शुरूआत हो जाएगी। मौसम वैज्यानिकों के अनुसार बैतूल, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, दक्षिन, शोकुरकला, त्रायसिं, सागर, दमो, पन्ना, सतना, रीवा, मैहर, कटनी, कुम्रिया, शेडोल और धार जिले में हलकी बारिश आने की संभावना है। इस बदलते मौसम के साथ स्वास्थ्य संबंधी सावधानियों का भी ध्यान रखना जरूरी है। इस बदलती तस्वीर का मजा लेते हुए सभी को अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए।